एक क्वेट आता है मेरे माइंड में बार बार जब भी मुझे कुछ ऐसा लगता है कि लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, लाइफ अच्छी नहीं चल रही है। वो क्वेट जस्ट इतना सिंपल सा है कि wave are coming and go, waves आती हैं वेव्स जाती है, wave will come and go. आएंगी ज़िंदगी में कोई लहर, भले वो अच्छी हो चाहे बुरी हो, वो लहर आएगी और चली जाएगी, उसमें कुछ नहीं रखा। कभी कभी हम इतनी बुरी सिचुएशन हमारी होती है, फिर हम गॉड को कोसने लगते हैं कि क्यों तुम मेरे संग ऐसा कर रहे हो, क्यों गॉड मैंने तो कभी किसी के संग बुरा नहीं किया, फिर मेरे संग ऐसा क्यों हो रहा है। हम ये सब चीज़ उन्हें बोलने लगते हैं ना, वो जस्ट एक वेव होती है। एक वेव मतलब वो जैसे जैसे नदी में एक लहर होती है ना, लहर उठती है, बस थोड़ी देर के लिए उठती है फिर वो चली जाती है। सेम ऐसे होता है। कभी कभी मुझे इतना होता है कि मन करता है मतलब घर पे कुछ भी उल्टा सीधा बोल दूँ, बट फिर रियलाइज़ होता है यार ये थोड़ी देर का गुस्सा है, बस धीरे धीरे चला जाएगा। तो ऐसे ही मतलब लाइफ में तुम्हें करके आगे बढ़ना है ब्रो। वेव आती है, वेव जाती है, वेव ऐसी रहती है। तुम कुछ भी करो, तुम कुछ भी ना करो, कभी कभी भगवान तुम्हारे संग कुछ ऐसा प्लान करके रखते हैं जो तुम्हारी प्लानिंग से बहुत ज़्यादा है। तुम्हारी प्लानिंग कुछ नहीं है उनके मुकाबले, तो वो तुम्हें वहाँ तक लेके जाना चाहते हैं और इसीलिए तुम्हारे ज़िंदगी में इतने टकराव, इतने बुरी चीज़ें आती हैं। इसलिए भी काम रहो यार। कभी कभी सिचुएशन इतनी ख़राब हो जाती है ना, तुम जो चीज़ नहीं चाहते हो शायद वही चीज़ तुम्हारे संग होती है। तुम नहीं चाहते हो कि मैं ये चीज़ करूँ या फिर ऐसी चीज़ पे जाऊँ या ऐसी मेंटालिटी पे जाऊँ या गुस्सा करूँ या किसी को मारूँ या किसी से झगड़ा करूँ, नहीं, तुम नहीं चाहते हो, बट ऐसा हो जाता है। इसका रीज़न पता है क्या होता है कि गॉड की कहीं ना कहीं प्लानिंग होती है, तुम्हें कुछ सिखा रहे होते हैं और वो सिखाते समय भी तुम्हें इतना गुस्सा आएगा ना जब वो कुछ सिखा रहे होते हैं कि मेरे साथ ही क्यों और किसी के संग क्यों नहीं। बट जैसे मैंने कहा कि वेव आती है, वेव जाती है, wave will come and go, उस वेव को समझो भाई। और समझो क्या, एक्चुअली जब तुम गुस्से में होते हो तुम्हारा ब्रेन भी काम नहीं करता, तुम्हें ये भी समझ में नहीं आता क्या करूँ क्या ना करूँ। बट जब वो गुस्सा शांत होता है, जब वो चीज़ें काम डाउन होती हैं, तब तुम्हें रियलाइज़ होता है कि ब्रो क्या जो किया वो शायद सही नहीं था, शायद उस टाइम पे शांत हो जाता, शायद उस टाइम पे वो चीज़ ना करता। कभी कभी किसी से बात करना भी अच्छा नहीं लगता, कभी कभी मन नहीं करता कि लोगों से जस्ट वाकई हंसी खुली मजाक करो, क्योंकि कभी कभी तुम जब मोटिवेशनल वीडियो देखते हो ना तो वो कहते हैं मार्केट में निकलो, जाके बात करो लोगों से। नहीं, जो बंदा डिप्रेशन में होता है उसका बिल्कुल मन नहीं होता भाई कि वो कहीं भी जाके बात करे किसी से भी, क्योंकि वो अंदर ही अंदर घुट रहा होता है, कुछ ऐसी बातें होती है वो शेयर नहीं कर सकता। और अगर वो थोड़ा बंदा प्राइवेट हो तो फिर वो बिल्कुल नहीं करेगा वो बातें शेयर। उसे सिर्फ एक चीज़ पर बिलीव होगा जो कि है गॉड, और गॉड उसकी प्लानिंग बहुत अच्छी तरीके से कर देते हैं उसके लाइफ की। तो बिलीव करो उस चीज़ के ऊपर। देखो वेव आती है, वेव जाती है, बट डिपेंड ये करता है तुम उस वेव के संग कहाँ रुक रहे हो या उस वेव में तुम ऐसा कुछ कर जा रहे हो जो कि गलत हो, नहीं करना उस समय गलत। इनफैक्ट मेरी तुम अगर देखो पुरानी लाइफ में छोटी छोटी बातों पे इतनी बड़ी बड़ी बातें हो जाती थी कि जस्ट सोचना भी इम्पॉसिबल है लोगों के लिए। लोगों के लिए क्या यार, एक्चुअली पॉसिबल इम्पॉसिबल तो नहीं है, बट वो छोटी छोटी चीज़ों से इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें हो जाती थी ना कि जस्ट उस समय तो दिमाग में नहीं आता था कि ऐसा भी हो सकता है छोटी सी चीज़ से ब्रो। ज़िंदगी ऐसे ही मेरे भाई, ज़िंदगी जीना लोग कहते हैं आसान है, नहीं, ज़िंदगी आसान नहीं। इनफैक्ट अगर तुम कलयुग में आए हो, मैं कलयुग में आया हूँ, या फिर कोई भी कलयुग में आया ना, कहीं ना कहीं उसने कुछ ना कुछ पाप किए हैं यार। इनफैक्ट दस परसेंट ही लोग अच्छे होते हैं जो इस दुनिया में आते हैं। अदरवाइज़ कलयुग के टाइम तो भाई मैक्सिमम लोग जो पापी होते हैं वही आते हैं और यहाँ पे आके दुख झेलते हैं। जैसे मैं झेल रहा हूँ, जैसे तुम झेल रहे हो, जैसे काफ़ी सारे लोग झेलते हैं। इनफैक्ट मैं तो ये चाहता हूँ कि इनफैक्ट अगर मेरी नेक्स्ट लाइफ होना तो गॉड मुझे इस धरती पर भेजे ही ना, क्योंकि मैं नहीं चाहता यहाँ पे फिर से दोबारा रहना, फिर से वो स्ट्रगल करना, फिर से सारी चीज़ें करना। नहीं, थक गया हूँ भाई। कभी कभी इंसान थक जाता है और, और शायद आज मैं थोड़ा सा डिमोटिवेट बात कर रहा हूँ। अभी थोड़ा सा कुछ मॉर्निंग में कुछ ऐसा हुआ कि माइंड थोड़ा सा अपसेट हो गया, बट कोई नहीं भाई, जैसा लाइफ में होता है ठीक है। को किसी और की मैंटेलिटी के संग कोई बड़ा हुआ है, मैं किसी और मेंटेलिटी के संग बड़ा हुआ हूँ, हर चीज़ अलग है। गॉड ने सबकी प्लानिंग अलग अलग करके रखी है। मैं तो बस यही मानता हूँ कि जस्ट गॉड जो चीज़ है ना तुम्हारे, वो कभी ना कभी तुम्हारे संग ऐसा कर देंगे कि तू सोच नहीं सकता भाई। मेरे संग कभी भी कुछ बुरा होना होता है ना तो वो ऑटोमेटिक सॉर्ट आउट हो जाता है। मुझे नहीं पता कैसा होता है, बट अगर कुछ मेरे संग बहुत बुरा होना होता है जस्ट वो नॉर्मल हो जाता है। और मैं बिलीव करता हूँ गॉड पे, क्योंकि मैं नहीं चाहता, दिल से मैं कभी नहीं चाहता कि किसी का बुरा हो या फिर किसी का कोई हर्ट हो, किसी कुछ भी हो। बट कभी कभी ऊपर ऊपरी मन से तुम्हें दिखाना पड़ता है, मतलब ऊपरी फेस से कि हाँ तुम बिल्कुल किसी की केयर नहीं करते, तुम बहुत ईगोइस्टिक बंदे हो, तुम बहुत ही ज़्यादा रूड हो, तुम्हें बाहर लोगों से दिखाना पड़ता है, बट तुम शायद अंदर से नहीं हो वो चीज़। तो डेविल अगर तुम बाहर से हो ना तो शायद तुम अंदर से एंजल हो। तो वो जो एंजल वाली चीज़ है ना उसे अंदर ही रहने दो भाई, उसे बाहर मत निकालो। ये दुनिया उस लायक नहीं है कि तुम्हारी उस एंजल वाले फीलिंग की कदर करेगी। Just be a devil from outside and be a angel from inside. बाहर से जस्ट तुम रूड बनो, मत बात करो, किसी से कोई ज़रूरत नहीं है, बट दिल से उस बंदे के लिए कोई बुरा मत सोचो। बाहर से तुम उससे बात मत करो, इग्नोर कर दो उसे, मतलब जस्ट सामने से। बट अगर मन से तुम उसके बारे में कभी बुरा मत बुरा मत सोचो, मन से ये मत सोचो कि सामने वाला बंदा गलत है या कुछ भी है, बस सोचो गॉड ने उसे बनाया, गॉड ने मुझे बनाया, दोनों जस्ट एक है। लाइफ ऐसी है भाई, तुम्हें समझ में नहीं आता जस्ट क्या करूँ क्या ना करूँ, बट लाइफ चलती रहती है और लाइफ का यही केस है। लाइफ तुम्हें डाउन करेगी, लाइफ तुम्हें अप करेगी, बस करती रहती है लाइफ। क्या बताऊँ, मतलब लाइफ एक ऐसी सिचुएशन है ना जहाँ पे तुम्हें, तुम खुद के कंट्रोल में नहीं रहते हो, कुछ कोई और पावर तुम्हें कंट्रोल कर रही होती है। जैसे एक पपेट होता है ना, पपेट पपेट को कंट्रोल कौन करता है? उसका मास्टर, जिसके वो धागों से बंधा होता है। जस्ट वैसे ही कभी कभी लगता है कि तुम इंसान हो और तुम्हारे तुम पपेट हो गॉड के, गॉड तुम्हें चला रहा है इधर उधर, और गॉड अपने खिलौनों को अभी तोड़ना नहीं चाहता। जस्ट शायद ज़्यादा बोल दिया मैंने, तुम टॉय तो नहीं हो, तुम जो उसकी क्रिएशन हो। बट फिर भी यार लाइफ में कभी कभी जस्ट बहुत इतने इतने डेज में रहोगे टू फिफ्टी फाइव, ठीक है। कभी कभी मेंटल स्टेट बहुत अच्छा होता है, मैं एक्चुअली ज़्यादातर मेंटल स्टेट काफ़ी अच्छा होता है, बट कभी कभी ऐसा हो जाता है कि एकदम लो फील करने लगता हूँ। जैसे अभी मेरा माइंड में बहुत गुस्सा भरा हुआ है, बहुत गुस्सा, बहुत चिड़चिड़ापन भरा हुआ है किसी पर्सन को लेके, किसी चीज़ को लेके, बट मैं क्या बोलूँ उस चीज़ को, नहीं बोल सकता मैं, नहीं बोल सकता। इनफैक्ट मुझे बोलना भी नहीं उस चीज़ के बारे में। ऐसे ही भाई लाइफ ऐसी ऐसे चलती रहती है, ऐसी लाइफ खुश रहो बस अपनी लाइफ में, इससे ज़्यादा कुछ मैटर नहीं करता। मैटर नहीं करता तुम्हारी फैमिली, मैटर नहीं करते तुम्हारे दोस्त। कल को तुम्हारी फैमिली भी तुमसे मर के दूर चली जाएगी, भले वो तुम्हारे पेरेंट्स हो, तुम्हारे माँ बाप हो, तुम्हारे बीबी हो, तुम्हारे बच्चे हो, कल को तुम भी मर जाओगे, वो भी मर जाएंगे, तो क्या फ़ायदा है इस दुनिया में किसी से फर्जी के रिश्ते बनाने के। Just talk to me, just talk to me, क्या फ़ायदा किसी से रिश्ता बनाने के। हाँ शरीर तो यहीं चला जाता है, आत्मा तो एक दूसरे से बात नहीं कर सकती ना।
क्या फ़ायदा है इस दुनिया में रिश्ते बनाने से? गॉड ऊपर बैठ के ऊपर देखते रहते हैं, वो हमसे बात कभी नहीं करते। वो जस्ट हमें अब अपने प्लान के हिसाब से लाते रहते हैं, कभी वो आके बात नहीं करते जैसे हम लोगों से बात करते रहते हैं। क्यों? हाँ गॉड अगर इतने ही, आज मुझे गुस्सा एक्चुअली गॉड पे भी आ रहा है, पता नहीं क्यों आ रहा है जस्ट शायद मैं उनके प्लान को समझ नहीं पाता, शायद मैं उस लेवल तक नहीं हूँ जहाँ तक मेरे को जाना चाहिए। लेकिन नहीं कभी कभी लगता है कि गॉड इतना बुरा क्यों करते लोगों के संग? बट जो है वो है। मतलब गॉड अच्छा भी करते हैं बट शायद हम वो अच्छा ही देख नहीं पाते, हम सिर्फ बुराई बुराई देखते हैं, क्योंकि हमारी मैंटेलिटी वैसी हो चुकी है ब्रो। हम आजकल अपने लेजेंड किसे मानते हैं, हम आजकल अपने हीरो किसे मानते हैं, जो कि खूब खूब ज़्यादा पैसा कमाता है, भले ही वो, भले ही उसने बिजनेस चाहे कितने ही बुरी तरीके से किया हो, भले ही उसने किसी को मारा हो, भले ही उसने कितने लोगों का हक खाया हो, बट हम उसे लेजेंड मानते हैं अपनी नज़रों में। तो हम अपनी मैंटेलिटी ही गलत कर रहे हैं ना। गॉड कभी नहीं कहता कि तुम जाके बिजनेस करो, तुम जाके कुछ भी करो, नहीं, वो कभी नहीं कहते। तो वो हमेशा कहते हैं कि तुम अच्छे रहो, तुम प्योर रहो, किसी के संग बुरा मत करो। बट हम क्या कर रहे हैं, हम अपने लेजेंड ही गलत मान रहे हैं। इसीलिए जस्ट मैं नहीं चाहता मतलब तुम लोग अपना फेस वगैरह दिखाना, क्योंकि मैं जानता हूँ यार ये दुनिया ऐसी है, ये दुनिया ऐसी चलती है, और यहाँ पे कुछ लोगों को दिखाना ही बेकार है जस्ट, क्योंकि वो वैल्यू नहीं करते उस चीज़ की, उन्हें वैल्यू नहीं और ना ही वो वैल्यू कभी कर पाएंगे। और क्यों नहीं कर पाएंगे, इसका भी एक रीज़न है ब्रो, क्योंकि वो जिस चीज़ पे बड़े हुए हैं, वो उन चीज़, उन्होंने जिस चीज़ को समझा है वो चीज़ बस यही है पैसा। इनफैक्ट अगर कल को, कल को जो तुम्हारा दोस्त है ना, जस्ट, जस्ट इमेजिन it, कल को जो तुम्हारा दोस्त है वो अभी गॉड वॉड पे बिलीव नहीं करता, वो जस्ट अभी बहुत बुरी आदतों में फंसा हुआ है, कल को वो अपने बच्चों को क्या सलाह देगा, हाँ, कि just you also go on, just enjoy your life, तुम भी प्लेजर में रहो, तुम भी इंद्रियों का भोग भोगो, सॉरी तुम भी इंद्रियों का सुख भोगो, बस यही ज़िंदगी है। कल को वो भी जस्ट यही एडवाइस देगा, और फिर उसके बच्चे जिस मेंटालिटी से पैदा होंगे वो तो जस्ट दुनिया का विनाश करने लायक ही होंगे। और शायद फिर हम उन लोगों को अपना लेजेंड मान लें, क्योंकि वो पैसे में आगे होंगे, वो अपने माइंड में आगे होंगे, वो अपने मेंटालिटी में आगे होंगे। शायद हम उन लोगों को उनका अपना लेजेंड मान लें, जैसे आज के टाइम पे हो रहा है, क्योंकि आज के सौ साल पहले भी लोग इतने प्योर नहीं हुआ करते थे जितने आज है। इनफैक्ट पॉसिबल है कि तुम्हारे मॉम डैड भी उतने प्योर ना हो जितने तुम आज उनको सोचते हो, भले ही वो तुम्हारे मॉम डैड हो इसलिए तुम उनकी रिस्पेक्ट करते हो, बट रियलिटी रियलिटी है ब्रो। हम किसी भी चीज़ से भाग नहीं सकते, जो चीज़ सही है वो चीज़ सही है। गुस्सा आता है यार कभी कभी इन सारी चीज़ों पे, क्यों? मतलब गॉड का जो प्लान है भले ही वो ग्रेट है, लेजेंड है, बट ऐसी दुनिया बनाने की ज़रूरत क्या थी, मतलब जहाँ जहाँ पे मतलब कलयुग में ऐसे ऐसे लोग हो, थोड़ा अपना स्पिरिचुअल लाइफ में ध्यान दो। और मुझे तो बहुत गुस्सा आ रही है यार, जस्ट आज शेयर करना ज़रूरी था तुम लोगों से मन की बात है। किसी चीज़ पे जस्ट ट्रस्ट मत करो, खुद पे ट्रस्ट करो, गॉड पे ट्रस्ट करो, बस इतना ही काफ़ी है। दुनिया में और किसी को किसी के ऊपर ट्रस्ट करने की या किसी के ऊपर जस्ट ये रखने की कि वो मेरे लिए अच्छा सोचे या फिर वो मेरे बारे में कुछ अच्छा बोले, मतलब कुछ भी ज़रूरत नहीं है भाई। किसी से एक्सेप्टेशंस रखने की।